हाई एव्रीवान वेलकम तु दिस वीडियो वेलकम तु रैंक सेक्ट के और अकाडमी दिस आर्ट इमिश्रा और तुड़े इन दिस लाइप सेशन वे अगर हम देखें तो कई सारे यूरोपियंस हमारे देश में आएं जैसे कि पॉर्टगीज डच डैनिश इंग्लिश इन स आनेंगे लेकिर आज का ये लेसन है पॉर्टगीज के बारे में जो सबसे पहली बार इंडिया आए और सबसे आखिर में इंडिया से गए तो कैसी थीन की जड़नी आईए देखते हैं इसे प्रिजेंट कर रही हूं मैं आर्टी मिश्रा आम वन आप दी टॉप एजुकेट इसके बाद ही अरप्स का कबजा हर जगा होता जा रहा था किस तरीके से अरप्स ने पूरे देश में आप कह सकते पूरे विश्व में जो है अपने इंपॉर्टेंट लैंड रूट्स पर कबजा कर लिया था वो हम जानेंगे इंपॉर्टेंट लैंड रूट्स के उपर ज भूंड ही निकाला और आखिर वो इंडिया क्यालिकट के पोर्ट पर पहुंचे इसमें उनकी हेल्प की थी अब्दुल माजिद ने जो कि एक गुजराती पाइलेट थे वास्कोट इगामा के आने के बाद उन्होंने यहां पे कुछ फैक्ट्रीज को सेट अप किया और धीरे फैने थे दिरे पोर्तकीज अपनी पावर को बढ़ने के लिए यहां गवर्नर को अपॉइंट करने लगे तो आज हम तीन गवर्नर के बारे में जानेंगे पहले थे अलपॉंजो दी अलबी कर्प हाला कि इन से पहले अलमीड़ा भी आये थे उनके बारे में भी हम साथ ही मैं आपको बताना चाहूंगी कि कल ही नए बैचे शुरू हो रहे हैं अकाडमी प्लस पर हिंदी और इंग्लिश दोनों में 2021 और 2022 के लिए इन तीन बैचे को अगर आप जोईन करना चाहते हैं तो बहुत ही जल्द आपको इंडोल करना चाहिए क्योंकि फॉर्थ मही से ये सारे बैचे शुरू हो जाएंगे तो अगर आप इन्हें जॉइन करना चाहते हैं तो आपको ये रेफरिल कोड अपलाय करना है रांक 10 जिससे कि आपको डिसकाउंट मिलेगा और मेरी परसनल गाइडन्स मिलेगी ठूरू आउट यूर प्रिप्रेशन और अगर आपको क नेविगेशन पावर ही थी जिसके वज़े से ये जीते जिसके वज़े से मतलब ही इंडिया में इतने अच्छे से अपनी पोजीशन को कंसॉलिडेट कर पाए तो क्या थी इनके पास इतनी इंपॉर्टेंट नीवी और कैसे ये आगे बढ़ रहे थे तो होता ये है कि अग आरफस ने हर जगा अपना domination इस्थापित कड़ लिया इजप्ट और परशिया में आए मैक में इजप्ट ौर परशिया को दिखते हैं यह जो पार्ट है यह है आपका इजिप्ट यहां पे अलेक्जेंडरिया भी है और यह पर्शिया जो है यानि की इरान तो यहां इरान पर और यहां इस इलाके में इजिप्ट पर जब कबजा हो गया आरब्सका तो आप समझ सकते हैं कि जो इंपॉर्टेंट रूट था अगर आप जानते हैं तो कॉमेंट्स में मुझे जरूर बताईएगा तो गाइस यह जो इंपॉर्टेंट सारे लांड रूट थे अब उस पे अरब्सका कब्जा हो चुका है यानि की मुस्लिम्स का कब्जा हो चुका है और अगर आप देखे तो भारत तक आने के सारे रास अगर वो चाहते तो डिरेक्टली यहां से शॉर्ट कट से एसे रेड शी होते होते हैं ऐसे करके इंडिया आ सकते थे यहां से पहुंच सकते थे यह एरो को ध्यान दीजे तो देखें ऐसे कर सकते थे यहां पर उनको रोकने के लिए औरब्स मौजूद हैं तो वो कुछ भी नहीं कर पाएंगे इसके अलावा अगर आप देखें तो जो भी इंपॉर्टेंट यहां पर सेंटर्स थे सब पर अरब्स में कबजा कर लिया था अब भारत से जब भी कोई सामान आता था तो यूरोप में जब तक वो समान पहुंचेगा तब तक वो अरब मुस्लिम इंट सोच रहे थे कि वो क्या ऐसा करें कि भारत तक आने का उन्हें बेक्र रूट मिल सके इसके लिए हुन्होंने अपनी नेवी को पहले इस्टॉंग किया नेविकेशन में उन्होंने काफी सार एक्सपरिमेंट्स किये और बहुत ही स्टॉंग नेवी के साथ वह आखिर भारत पहुंच ही जादे तो आप देखेंगे कि यह जो रूट आप देख रहे हैं यहाँ से होते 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 इस तरीके से पहले यहां पहूंचए थे पद्लब पहले तो शुरूप में यह फेल भी कई बार ये केप आप गुड होग तक पहुंचे ही थे फिर यहां से जो है वास्पोट इगामा को अब्दुल माजिद नाम का एक गुजराती पाइलेट मिला जिसने उनकी हेल्प की और वो उनको आखे यहां ले आया किसी ने नहीं सोचा था कि जो लोग यहां व्यापार करने आ रहे हैं एक दिन वो इसी देश को गुलाम बना लेंगे तो आईए देखते हैं कि चीजे होती कैसे यहां आप देख सकते हैं यह एक ऑटोमन इंपायल हुआ करता था बहुत इंपोर्टेंट यह पार था अगर आप देखे तो इसकी बहुत इंपोर्टेंट एरिया पर लुकेटेड है अब यहां क्या हुआ अरब्स का कबजा होग जो इस्तामबूल का इलाका है यह इस्तामबूल का इलाका है इसकी बात हो रही है यह अब तुर्क्स के हाथ में है यानि कि जो मुस्लिम्स हैं उनके हाथ में जा चुका है अब जो भारत का सारा समान यूरोप तक जाएगा वो इन ही मिडल में के हाथ हो जाएगा जिसकी वज कि उन्होंने जब यहां का समान बेचा यूरोप लेकर के तो फिर वह बहुत ज्यादा कमाते बड़ा प्रॉफिट होता है तो उन्होंने बोला कि चलो यहां पे जो है और प्रैक्टरी लगाऊंगा तो शुरुवात में यहां के जो राजा थे कैली कट के जो राजा ते जैमो कि में और कोची तरीके से उन्हों से बहुत इंपोर्टन ड्रेट सेंटर बैच जाते हैं तो थे मैं कि यह आ MAपमेeng को पी इंप साथ हैं। तो सबसे पहले फ्रांसिस्को डी अलमीडा कीना was नूली अपवärणर कुंकि इन्होंने बहुत इंपोर्ट इंहोंने बहुत काम किया था इन्होंने जो दे भर इंपोर्टftaें कीना कीना की जो खुड़रिय मेरती पूरी तरीके से तो आप देख सकते हैं यहां पे है औरमुस यहां है आडन और यहां है मलक्का इन तीनों इलाकों पर इन्हों ने जो है अपनी एक स्ट्रॉंग पोल्ड पोजिशन बना ली और पॉर्टिगीज को पूरी तरीके से फैला दिया अब इंडिया तक आने के सारे रास्तों पर पॉर्टिगीज का पूरा कब्जा था तो 1507 में पॉर्टिगीज जो है इनकी एक लड़ाई होती है नेवल बैटल ऑफ दियू यहां पर आप देख सकते हैं यहां है दियू मैप में तो दियू की यह बैटल जो थी इसमें एजिप्ट के जो वहां के जो तह इजिप्ट के जो राजा थे उनकी और गुजराद की जो नेवी थी गुजराद क्योंकि थी हमारे देश का एक ऐसा हिस्सा था जहां पर पॉलिटिकल स्टेबलिटी थी इस टाइम पर और कहीं पर भी नहीं थी तो गुजरात के जो राजा हैं वो एक तरीके से हेल्प करते हैं एजिप्ट के राजा को कि आईए और हम सब मिल करके पॉर्टिगीस को खतम कर देते हैं इस लडाई में जो अलमीडा का बेटा है वो मा प्रेंच लेकर के ब्लू वाटर पॉलिसी को शुरू किया ब्लू वाटर पॉलिसी बिल्कुल इसके नाम से हम समझ सकते हैं कि जितना भी इंडिया तक आने का सारा समुधरी रास्ता है इंडिया नोशन का पूरा जो पार्ट है उसके उपर कबजा कर लो ताकि वहां से कोई और ना सके इसके इसके बाद पिर हम देखते हैं कि अलफॉंजो टी अलबी कर्ट ने भी बहुत इंपॉर्टेंट काम किया इन्हों ने जो रेड सी का पूरा इलाका है उसको कैप्चर कर लिया था और मोज मलबार मलक का सब को जो है नो ने देख लिया था तो देख सकते है आपया पई आपये और मोज मलक का इरिया यह सबसे बाद बात किया है इस मौसून मौसून के बारे में जाना मबस जरूरी है क्योंकि यहां से यहां यह नहीं पार इंप्समों संंधिक जो बहुत हक्राइब क्यों reformat Hill अगर है तो बहुत अच्छा navigation होता है navigation में मौसून इसके बाद इन्हों ने अपने आपको विलेज हेडमेंट बना दिया है तो अलपॉंजो टी अलबीकर्क जो थे इन्होंने क्या बोला कि हम यहीं रहेंगे और यहां पर बस जाएंगे यहीं पर डिवलप्मेंट का काम करेंगे यहीं पर व्यापार करेंगे भारत को पूरी त प्लांटेशन उन्होंने शुरू की प्लांटेशन और अग्रिकल्चर में क्या डिफ्रेंस होता है अग्रिकल्चर का मतलब होता है जब आप छोटे लेवल पे करते हो जादा मशीने आपको नहीं चाहिए होती है पर प्लांटेशन एक लार्ज स्केल पर होता है मास प्रोड बास्केट बनाने काम और इस प्रकार के हैं यह भी शुरू किया इसे रिगिंग कॉर्डेज वेगरा कहते हैं तो यह सब काम इन्हों ने शुरू कर दिया था तो धीरे धियापार को आगे बढ़ा रहे हैं क्राफ्टमेंशिप को आगे बढ़ा रहे हैं बहुत अच्छा किया था सबसे पहले जो है वो थे जिन्होंने सतीप्रथा को बैन किया था इंडिया में फिर हमारे जो आखरी जो नीनो दे कुनहा है यह आए तो नीने तो कनहा का नाम क्यों है क्योंकि इन्होंने क्या किया था बड़ा इंपॉर्टन काम किया था इन्होंने हैड़क्वार को शिफ्ट कर दिया है इसके बाद जो है यह बेंगॉल के तरफ भी आगे बढ़ रहे थे और वह क्या था कि इनकी जो गुजरात के जो राजा थे बहादुर शाह उनके साथ इनकी थोड़ी तनातनी हो जाती है तो बहादुर शाह बोलते कि वह बीच में एक दिवार खड़ी कर देंगे कि पॉर्टिगीज का इंपायर अलग हो जाए और गुजरात का इंपायर अलग रहे वो अपने आपको सेफ रखना चाहते थे लेकिन पॉर्टिगीज ऐसी दिवार खड़ी नहीं करवाना चाहते थे पॉर्टिगीज इसके लिए मना भी करते हैं और इसी बात प पूरा फैलने लगे कर ये बंगॉल में गए बंगॉल में भी इन्होंने जो है वहाँ पे प्रेड करना शुरू किया और सॉल्ट की जो मैनुपेक्चरिंग है उस पे उन्होंने मोनोपॉली भी लगा दी थी और हुगली को भी अपना हेड़कॉर्टर उन्होंने बना लिया बंगॉल में भी काफी तेजी से ये लोग आगे बढ़ रहे थे अब इनका क्या सिगनिफिकेंस है क्या किया पॉर्टगीज ने इंडिया में इन्होंने काफी सारी कलाकारियों को आगे बढ़ाया यहां पे कई सारे चर्च बनाएं मिशिनरी अक्टिविटीज करवाईं ल जोएल्री बनाने का काम हैं मेटल वर्क्स जो होते हैं तो फिल्ग्री मेटल वर्क आजकल मेटल जोएल्री का पैशन आप देखते हैं तो यह सारी कीज एक्चुली में पॉर्टगीज नहीं शुरू की थी और चर्च के डिजाइनिंग और यह सारा जो नया नया आर्ट है होने इंडिया में इंटर्ड्यूस किया था तो आज का लेसन हमारा यहीं खतम होता है आई होप यह आपके लिए हल्फुल था और अगर आप मेरे पूरे न्सी आर्टी कोर्स को और स्पेक्ट्रम के पूरे कॉम्प्रिहेंसिव को जोईन करना चाहते हैं तो और अरक आड्म कोड अप्लाइ करना है रांक 10 अगर आप चाहते हैं कि मैं परस्नली आपको गाइड करूं और वो सिर्फ इसी कोड से पॉसिबल है अगर आप यह कोड अप्लाइ करते हैं तो I would be your mentor throughout your preparation and I will guide you personally on daily basis regular basis और यह है नमबर जिस पे आप कॉल करके सब्स्क्रिप्शन डिलेटेड क इसको पूछ सकते हैं कल जो बैच लॉंच हो रहे हैं उनके सभी लिंक्स जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए है इस कोर्स का पूरा प्ले लिस्ट भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है इसके आगे और पीछे के बांकी लेसन देखने के लिए Thank you so much for watching, see you then take care, bye-bye.